Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए आपकी antra बुक का नया पाठ लेकर आई हूँ। ये पाठ एक कविता है, कविता लिखी है नागार्जुन जी ने और कविता का नाम है बादल को घिरते देखा। किस तरीके से उन्होंने हिमालय के ऊपर बादल घिरते देखा, तो उन्होंने एक एक करके जो है हिमालय की सारी सुंदरता को निकालकर हमारे सामने रख दिया। हिमालय की सुंदरता, वहाँ बचने बसने वाले ये जो है जितने भी चर अचर प्राणी हैं उनकी सुंदरता हर तरीके से निकालकर हमारे सामने रखी है। चलिए इस कविता देखते हैं और साथ ही इसकी व्याख्याएं भी देखते हैं। अमल धवल गिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा, छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुही किरणों को मानसरोवर मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा, बादल को घिरते देखा। अब इन्होंने जब बादल देखा शिखर पर, बादल को घिर रहा घिरते देखा कहाँ पर? हिमालय के ऊपर। हिमालय के ऊपर घिरते देखा। हिमालय पे सफेद सफेद बर्फ थी, उसके ऊपर स्वर्णिम मतलब सूरज की जो रोशनी पड़ रही थी तो वो सोने जैसा चमक रहा था। तो उसके उन्होंने क्या बोला कि हमने वहां हिमालय देखा। ध्वल ध्वजल मतलब कि वहां पर उसके ऊपर बर्फ पड़ी थी और वो सफेद सफेद सा उज्जवल सा उसके शिखर दिख रहे थे। छोटे छोटे मोती जैसे, जैसे छोटे छोटे मोती होते हैं उसके शीतल तुही किरणों को, यानी कि ओस की शीतल, ओस की जो बूंदें होती हैं वो किससे सिमिलर करी उन्होंने, एक क्या कहते हैं छोटे छोटे मोती जैसे मान सरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा। तो कहाँ देखा? मानसरोवर पर्वत के ऊपर जो है जो कमल लगे हुए थे उसके ऊपर ओस की बूंदें पड़ी थी और वो बूंदें कैसी लग रही थी, जैसे कि मोती बिखरे हुए हैं। बादल को घिरते देखा। जब मैंने बादल को हिमालय पर घिरते देखा तो साथ साथ मैंने ये सारी चीजें भी देखी। तो इसकी व्याख्या कैसे लिखेंगे? बादल को घिरते देखा कविता के इस प्रथम छंद में एक कवि ने हिमालय की चोटी की व्याख्या की है। किस तरीके से हिमालय की चोटियां बर्फ के सफेद चादर से ढकी हैं, इतनी सुंदर लग रही हैं कि उन्हें देखने के लिए देखने वाले एक पलक भी उसकी पलकें नहीं झपकते। कवि हिमालय की चोटियों के बारे में वर्णन करते हुए कहते हैं कि हिमालय की चोटियां धूप के कारण बहुत ही ज्यादा उज्जवल नजर आती हैं, बर्फ के कारण वे सुंदर दिखती हैं। इतना ही नहीं, ओस की बूंदें कवि को छोटे छोटे मोतियों के समान लग रही हैं। जब ये छोटी छोटी ओस की बूंदें कमल के फूलों पर गिरती हैं तो पूरे कमल के फूल का सौंदर्य ही बदल जाता है, इतना सुंदर हो जाता है वे कमल का फूल। कवि ने इन सभी दृश्यों का मन खोलकर आनंद लिया और उसी आनंद को कवि ने इस कविता के माध्यम में व्यक्त किया। तो हर एक चीज देखिए, ओस की बूंदें मोती से सिमिलर करी, चोटी कितनी सुंदर बताई, तो जैसे जैसे उन्होंने देखा उसका बहुत ही सुंदर वर्णन हर जगह हमारे सामने उन्होंने किया है।
आगे क्या दिया, तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उसके श्यामल नील सलिल में समतल देशों से आ आकर पावस की उमस से आकुल तिक्त मधुर विसंतुत खोजते हंसों को तिरते देखा, बादल को घिरते देखा। यहाँ पर इन्होंने क्या दिया, तुंग हिमालय के कंधों पर, मतलब ऊंचे हिमालयों के कंधे पर जो है, यानी कि बीच बीच में कहीं ना कहीं ऊंचे हिमालय पर छोटी बड़ी कई सारी झीलें बन जाती हैं। हम सभी को पता है कि ऊपर बहुत बड़े बड़े पहाड़ों पर बीच बीच में बहुत सारी बड़ी छोटी झीलें बनी हुई हैं। उनके श्यामल नील सलिल पे, और क्या है, उनके श्यामल जो पानी है, आसमान की वजह से वो गहरा पानी जो दिखता है नीला नीला सा, उस पानी में समतल देशों यानी आसपास के देशों से पावस की उमस से आकल, मतलब सावन ऋतु की जो उमस होती है उसकी उमस से व्याकुल तिक्त मधुर विसंतु खोजते हंसों को तिरते देखा, यानी कि मधुरता मतलब ठंडक की आस में और भोजन की तलाश में उन पक्ष हंसों को वहां पर आते हुए मैंने देखा है। तो यहाँ पर क्या दिया, उन झीलों पर जो है आसपास के देशों से गर्मी से परेशान जो हंस हैं वो ठंडक और भोजन की तलाश में यहाँ पर आते हुए कवि ने उनको देखा है। कैसे लिखेंगे, कवि ने हिमालय प्रदेश में बादलों के घिरने का वर्णन तो किया ही है, साथ ही वहां के जल में रहने वाले हंसों के विषय में भी बताया। किस तरह हंस तालाबों में तैरते हैं, उनके तैरने पर तालाब का सौंदर्य बिल्कुल बदल जाता है। जब भी लोग तालाब को देखते हैं तो तालाब में मौजूद हंस लोगों की आंखों का आकर्षण बन जाते हैं। कहा जाता है कि हिमालय की झील और तालाब के पानी में ठंडक होती है। हिमालय में बहने वाली नदियां भी बहुत ठंडी होती है। यही कारण है यहाँ पर ठंडक पाने के लिए एवं गर्मी से बचने के लिए हंस रहते हैं। एक बार जो हंस हिमालय पर्वत की झील एवं नदियों में पहुंच जाते हैं, वे वापस कहीं और जाने का मन नहीं बनाते। ऐसा इसलिए है क्योंकि हिमालय की सुंदरता न सिर्फ मनुष्यों बल्कि हंसों को भी पसंद आती है। तो वो हंस हमेशा के लिए उस जगह पर आकर बस जाते हैं। आगे है, ऋतु बसंत का सुप्रभात था, मंद मंद था अनिल बह रहा, बालारुण की मृदुर किरणें थी, अगल बगल स्वर्णिम शिखर था। एक दूसरे से विरहत हो अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी होती, निशा काल से चिर आभिषिप्त बेबस उस चकवा चकवी का बंद हुआ क्रंदन, फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा, बादल को घिरते देखा।
अब यहाँ क्या दिया है, बसंत ऋतु का मौसम था। क्या था? बसंत ऋतु का मौसम आया हुआ था। हल्की हल्की हवा बह रही थी, मंद मंद था अनिल बहा, यानी कि हल्की हल्की सी हवा बह रही थी। बालारुण की मृदुर किरणें, यानी कि सूरज निकला है और उसकी जो सुबह सुबह की किरणें हैं। अगल बगल स्वर्णिम शिखर पे, और अगल बगल जब सूरज निकला है तो अगल बगल के जो शिखर हैं, यानी कि पहाड़ों के जो शिखर है, उन पे जब वो धूप पड़ रही है तो वो स्वर्णिम हो गए, अर्थात सोने जैसे चमकने लगे हैं। एक दूसरे से विरहित होकर, अर्थात एक दूसरे से विरहा अग्नि में जुदा होकर, अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी थी, यानी कि जिनको अलग अलग रहकर ही सारी रात बिताने की निशा काल से चिर अभिशित, यानी कि रात भर उनको अलग रहने का जो अभिशाप प्राप्त है। बेबस उस चकवा चकवी का, यानी वो चकवा चकवी जो है बेबस हैं उस श्राप की वजह से। तो यहां पर क्या दिया है, तभी मंद मंद हवा बह रही थी, स्वर्णिम शिखर था वहां पर, तो तभी उन्होंने उस चकवा चकवी के जोड़े को देखा जो सारी रात अलग हो रह रहने के अभिशाप है, उनको शाप मिला हुआ है कि वो रात में साथ नहीं रह सकते। तो उस विरहा अग्नि में वो सारी रात जले थे और अब क्या था, सुबह हो गई थी, उनको अभिशाप प्राप्त था, सारी रात वो अलग रह चुके थे और अब सुबह हो चुकी थी। बंद हुआ क्रंदन फुरुस में, यानी कि अब जो सारी रात अलग रहे थे उसका जो क्रंदन था, वो दोनों जो सारी रात रो चुके थे विरहा के कारण, अब वो बंद हो गया था। उस महान सरोवर के तीरे, और वहीं पर जो एक सरोवर था उसके किनारे, शैवालों की हरी दरी पे, और उस तालाब के किनारे शैवाल थे और वहां पर हरियाली छाई हुई थी। प्रणय कलह छिड़ते, और क्या है, मिलन के बाद, मिलन के बाद वो दोनों आपस में लड़ाई करने लगे थे। मिलन हो रहा था, प्रणय मतलब मिलन हो रहा था, लड़ाई यानी प्यार की जो लड़ाई थी वो दोनों वहां पर कर रहे थे। मैंने चकवा चकवी को वहां पर सरोवर के किनारे हरी दरी जो शैवालों की बिछी हुई थी वहां पर उन दोनों को लड़ते हुए देखा। अब भावार्थ क्या है, बादल को घिरते देखा कविता के इस भाग में कवि ने बसंत ऋतु का वर्णन किया है। सुबह की सुंदर बेला है, वायु धीरे धीरे मंद गति से बह रही है। सूर्य अपनी लालिमा से संपूर्ण पृथ्वी का पर प्रकाश की नई किरणें बिखेर रहा है। वहीं कवि को, को दूसरी ओर चकवा चकवी के एक जोड़ा दिखाई दिया। इन्हें यह अभिशाप मिला है कि ये दोनों रात्रि में एक साथ समय नहीं बिता सकते, इस कारण ये दोनों रात्रि में अलग अलग रहते हैं। दूसरे दिन सुबह सूर्य के उगने के बाद मिलते हैं। दूसरे दिन की को एक टक देखते हैं, मानो एक रात्रि के बाद नहीं बल्कि कई वर्षों बाद मिले। मतलब पूरी रात के बाद जब वो वापस मिलते हैं तो जैसे लगता है ये रात भर के नहीं कई वर्षों के बाद वो एक दूसरे से मिल रहे हैं। इस तरीके से एक दूसरे के मिलाप करते हुए अपने वियोग की स्थिति को खत्म करते हैं एवं खुशी खुशी समय बिताते हैं। तो वहां पर वो दोनों रात का इन्होंने वो एक जोड़ा देखा, उसका भी वर्णन हमारे सामने उन्होंने किया। दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अखल नाभि से ए उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चिढ़ते देखा, बादल को घिरते देखा। अब उन्होंने जब चकवा चकवी देख लिया, उसके बाद उन्होंने क्या देखा, दुर्गम बर्फानी घाटी पे, मतलब बहुत ही दुर्गम रास्ते होते हैं बर्फानी घाटी पे, बहुत ऊपरी हजारों हजारों जो ऊंचाई फिट की ऊंचाई पर उन दुर्गम घाटियों पे अलख नाभि से उठने वाले, अपनी ही नाभि से उठने वाले, ए मतलब जो नाभि से जो सुगंध उठती है, कस्तूरी मृग की बात हो रही, कस्तूरी मृग को देखा उन्होंने, जिसकी नाभि से, अलग नाभि से उठने वाले, यानी कि अपनी ही नाभि से उठने वाले उन्मादक परिमल को, यानी कि बहुत ही उत्तेजित कर देने वाली सुगंध के पीछे दौड़ते हुए मृग को देखा, धावित होकर, धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को, अब अपनी ही नाभि से उठने वाली सुगंध के पीछे भागते हुए कस्तूरी मृग को देखा, अपने पर चिढ़ते देखा। और जब उसे वो सुगंध मिल नहीं रही तो वो अपने पर ही चिढ़ रहा है, उस चिढ़ते हुए मृग को कवि ने देखा। तो यहाँ क्या था कि अपने ही नाभि में उसके सुगंध होती है कस्तूरी मृग की, और वो हर जगह घूमता रहता है। तो हमने, उन्होंने बोला कि हमने एक ऐसे मृग को देखा जिसकी खुद की नाभि से सुगंध उठ रही थी और वो उस सुगंध को वो हर जगह ढूंढ रहा था, और जब उसे नहीं मिल रही थी तो वो अपने पर ही चिढ़ रहा था। उस चिढ़ते हुए मृग को कवि ने देखा है। इसका भावार्थ क्या है, कवि हिमालय की चोटियों के नीचे खड़े हैं और कवि ने इस अंश में वे उस युवा कस्तूरी मृग का वर्णन कर रहे हैं जिसके शरीर से एक अच्छी सी सुगंध आ रही है, मगर वह अपने शरीर की इस सुगंध से ही अनजान है और पहाड़ों के बीच भागता हुआ उस सुगंध को खोज रहा है। उसे पता नहीं कि ये सुगंध उसके अपने शरीर से निकल रही है। वह संपूर्ण हिमालय में इधर उधर भटक रहा है। अंत में मृग चिढ़ जाता है और कवि को मृग का चिढ़ा हुआ देखकर बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि उसे नहीं, नहीं मिल रही है वो सुगंध, तो वो बहुत तेजी से चिढ़ा हुआ है और इस चिढ़े हुए मृग को देखकर कवि को बहुत ही आनंद आता है। आगे है, कहाँ गया धनपति कुबेर का वह, कहाँ गई उसकी वह अलका, नहीं ठिकाना कालिदास के वोम प्रभावी गंगा जल का, ढूंढा परं ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या, मेघदूत का पता नहीं, पता कहीं पर, कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर, जाने दो वह कवि कल्पित था, मैंने तो भीषण जारों में नभ चुंबी कैलाश शीर्ष पर।
महामेघ की झंझाली से गरज गरज भिड़ते देखा, बादल को घिरते देखा। अब इन्होंने क्या पूछा, अब हिमालय को लेकर बहुत सारे कवियों ने सबने बहुत सारी कल्पनाएं की हैं, तो उन कल्पनाओं के बारे में यहां पर कवि ने बोला है। तो पहला उन्होंने क्या बोला, कहाँ गया धनपति कुबेर का, वह कहाँ गई उसकी अलका। तो क्या गया, वह ढूंढ रहे हैं। अब कवि कहाँ है, हिमालय पर जो है कुबेर के की जो धन धनवती जो नगरी बसी थी अलका, वो उसको ढूंढ रहे हैं। कहते हैं कि हिमालय पर्वत पे कुबेर की नगरी बसी हुई है अलका, तो कहते हैं मैंने उसे बहुत ढूंढा पर वो यहाँ पर नहीं है, कहाँ है वो। फिर दूसरे में क्या बोलते हैं, नहीं ठिकाना कालिदास के व्योम प्रभावी गंगा जल का। तो अब क्या बोलते हैं, कालिदास ने जो अपनी रचना लिखी थी मेघदूतम, उसमें उन्होंने बोला था हिमालय पर्वत पर जो है वो गंगा जल का प्रवाह है, व्योम प्रहरी है, बहुत बड़ी नदी है व्योम, मैंने उसको ढूंढा वो भी मुझे यहाँ नहीं मिली। ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या, मैं उसको बहुत ढूंढा पर मुझे लगा मेघदूत का कहीं पता नहीं, यानी कि मैंने उस मेघदूत को यहाँ पर बहुत ढूंढा पर मुझे वो यहाँ पर कहीं नहीं मिली। कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर, मुझे कौन बताएगा कि वो मेघदूत जो है वो यहाँ पर कभी बरसा होगा, कोई है मुझे यहाँ पर बताने वाला। जाने दो वह कभी कल्पित था, यानी कि छोड़ो शायद वो वो कवि की कल्पना ही थी, यानी कि वो सिर्फ कवि की कल्पना मात्र थी, वो शायद असलियत में नहीं थी। जाने दो उसको, छोड़ो। मैंने तो भीषण जाड़ों में, अब वो क्या अपने हिमालय पे हैं तो वहां तो बहुत ठिठुरन वाली ठंड होती है, तो कहते हैं मैंने तो वहां पर भीषण जाड़ों में नभचुंबी कैलाश शीर्ष पर, नभचुंबी यानी आकाशों को चूमने वाले उस हिमालय के शिखर पर, जो एकदम चोटी पर, यानी कि मैंने यानी कि कवि ने जो है देखा है इस हिमालय की चोटी पर, आग इतनी ऊंची चोटी पर महामेघ को झंझा झंझालिन से गरज गरज के भिड़ते देखा। और वहां पर मैंने जो है बादलों को गड़गड़ करते झंझड़ करते हुए आपस में भिड़ते हुए देखा है, मैंने बाज बादल को घिरते देखा। तो उनमें कभी क्या बोल रहे हैं, मैंने सबने जो भी कहा हो कुबेर का, कुबेर की नगरी है, मेघदूत है, लेकिन वो तब तो मुझे नहीं मिला, लेकिन मैंने क्या देखा, एकदम शिखर पे हिमालय की गगनचुंबी शीर्षों पर मैंने बादलों को आपस में गड़गड़ करके झंझाड़ित होकर गरज गरज के बरसते देखा। तो इसको कैसे लिखेंगे, कवि को हिमालय पर्वत का आंगन बहुत पसंद आया। वे यहाँ पर भगवान कुबेर देव की अलका नगरी को ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, मगर उनको भगवान कुबेर देव की अलका नगरी नहीं दिखी। यहां तक कि कालिदास द्वारा मेघदूत कविता की बताई गई आकाशगंगा नदी को भी ढूंढने का प्रयास किया, लेकिन कवि असफल हुए।
कवि को एक अनोखी चीज बहुत अच्छे से नजर आई। कैलाश पर्वत की ऊंचाइयों से बादलों को एक साथ टकराते हुए एवं गरजते हुए कवि ने बहुत ध्यानपूर्वक देखा। तो जो उनको उन्होंने सुना था अभी तक उसको खोजने की कोशिश करी, वो नहीं मिली, लेकिन असलियत में उन्होंने खुद ही आपस में गरजते बरसते हुए बादलों को देखा। शत शत निर्जर झर निर्झरणी कल मूर्खित देवदारू कानन में शोणित धवल भोज पत्रों से छाई हुई कुटी के भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों के कुंतल को साजे, इंद्रनील की माला डाले शंख सरी के सुघड़ गालों पर गलों में, कानों के कुल कुवलय टक लटकाए शतदल लाल कमल वेड़ी से रजत रचित मणि खंचित कलामय पान पात्र द्राक्षण पूरित रखे सामने अपने अपने लोहित चंदन की त्रिपति पर, नरम निदाग बाल कस्तूरी मृग छालों पर पलथी मारे मदिरा ऋण आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम अंगुलियों को वंशी पर फिरते देखा, बादल को घिरते देखा। तो अब यहाँ पे क्या दिया है, ये जो हमारे सामने इन्होंने पैरा दिया है, यहाँ पर हिमालय में बसने वाली बस्तियों में जो लोग रह रहे हैं उनका वर्णन हमारे सामने किया है। एक गांव गए, वहां पे किस तरीके से लोग क्या कैसे पहनते हैं, कैसे रहते हैं, क्या क्या चीजें होती हैं, उसको यहाँ पर वर्णित किया है। क्या दिया है, शशर निर्झर निर्झरी कल मूर्खित देवदारू कानन में, यानी कि बहुत ही ऊपर देवदारू के एक जंगल के पास में, जंगल के पास में शोणित धवल भोज पत्रों से छाई हुई कुटी के भीतर एक कुटिया बनी थी भोजपत्रों से छाई हुई, मतलब उसका जो ऊपर का छत था वो भोज भोज के पत्र जो होते हैं वो बहुत बड़े बड़े होते हैं, तो उनसे एक कुटिया बनी हुई थी, उसके भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों के कुंतल को साजे, यानी कि वहां की जो स्त्रियां थी उन्होंने रंग बिरंगे फूलों का, कुंतल मतलब फूलों को साजे हुए थे, इंद्रनील की माला पहने हुए थे, इंद्रनील मतलब रंग बिरंगे फूलों की माला गले में डाली हुई थी। शंख सरीखे सुखड़ गलों में, और कहाँ पहने थे, गलों में। जो गले कैसे थे, जैसे शंख ढले होते हैं ना एकदम तराशे हुए, वो शंख जैसे सुरीली जो गर्दनें थी पतली पतली सी, उन गर्दनों पे उन मालों को पहना हुआ था। कानों में कुवलय लटकाए और उन्हीं उन्हीं जो फूल थे उसी से उन्होंने अपने कानों के जो बुंदे बनाकर लटकाए हुए थे। शतदल लाल कमल कमल बेड़ी में, और कमलों को यानी कमल के जो फूल होते हैं शतदल यानी कि उनके पत्तों के ऊपर जो फूल लगे होते हैं उसे अपनी चोटी पर लगाया हुआ था।
रजत रचित मणि खर्चित कला में, और क्या है रजत मतलब कि लाल लाल जो है, लाल लाल मणियों से जैसे खर्चित के जो कमल में करके जो उनके जो होठ हैं उन पे फूलों से लाल लाल जो खर्च के जो है वो लाली निकाल के अपने होठों पर लगाई। पान पात्र द्राशव पूरित, जैसे पान खा के जो लाल हो जाते हैं होठ, उस तरीके से रजत रंग के फूलों से घिस के, लाल रंग के फूलों से घिस के उन्होंने अपने होठों पर लाली लगाई हुई थी। रखे सामने अपने अपने लोहित चंदन की त्रिपति पर, और उन्होंने उन सभी उन सभी स्त्रियों के सामने उनके लोहित चंदन की त्रिपति, और वो सभी चंदन को घिस रही थी। उन सभी की स्त्रियों के सामने एक पत्थर रखा था जिसके ऊपर वो चंदन घिस रही थी। नरम निदाग बाल कस्तूरी मृग छालों पर पस्तीमन, और वो जो घिस रही थी वो बैठी कहाँ पे थी, जो है वो कोमल कोमल हिरणों की जो मृग छाल होती है वो स्त्रियां उन सभी के ऊपर बैठी हुई थी और उनके वो अपने सामने रखे पत्थर पे वो चंदन को घिस रही थी। मदिरा रूढ़ आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों को, और वहां पे उन्होंने क्या देखा, वहां पर इन स्त्रियों के अलावा उन्होंने देखा मस्त, मतलब उन आंखों, ऐसी आंखें, नशीली आंखों वाले किन्नरों को भी देखा, वहां पे मस्त आंखों वाली किन्नरों को भी देखा। मृदुल मनोरम उंगलियों से, जो अपनी नाजुक नाजुक उंगलियों से बंसी बजा रहे थे। बंसी को ऐसे पकड़ते ना, तो वो अपनी अपनी नाजुक नाजुक उंगलियों से बंसियों को बजा रहे थे। बादल को घिरते देखा, अर्थात हिमालय पर बादलों को घिरते देखा। Baadal Ko Ghirte Dekha Hai कविता की इस अंतिम छंद में कवि ने हिमालय के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया है। कवि ने यहाँ देवदारू पेड़ के घने जंगलों और झरनों का वर्णन किया है। कवि हिमालय पर्वत में रहने वाले लोगों के विषय में कहते हैं, यहाँ के लोग हमेशा सुंदर दिखते हैं, वह हमेशा सच संवर कर रहते हैं। यहाँ की औरतें बालों में गजरा लगाए फिरती हैं एवं किन्नर लोग मर्दिया पीकर मस्त रहते हैं। किन्नर लोग हमेशा झूमते गाते रहते हैं, सुर ताल लय छंद खुद ही बनाकर गाते हैं। कवि ने यह सब अपनी आंखों से देखा और उन बातों को यहाँ पर व्यक्त किया। पहला प्रश्न है, इस कविता में बादलों के सौंदर्य चित्रण के अतिरिक्त और किन दृश्यों का वर्णन किया गया है? बादलों के अलावा वहां पर रहने वाले लोगों के बारे में, कस्तूरी मृग के बारे में, चकवा चकवी के बारे में, बहुतों के बारे में वर्णन है। उस सभी को आपको यहाँ पर लिखना है। कैसे लिखेंगे अब ये देखते हैं। इस कविता में कवि ने बादलों के सौंदर्य का चित्रण तो किया ही है, साथ ही साथ हिमालय पर्वत का भी वर्णन बहुत ही खूबसूरती से किया है। कवि के अनुसार हिमालय पर्वत पर सफेद बर्फ की चादर ढकने से वह सुंदर दिखता है, साथ ही वहां पर हंसों के तैरने का भी वर्णन किया है। वहां हंस भी थे तो उसका वर्णन भी किया था, किस तरीके से वो गर्मी से आकुल होकर वहां पे ठंडे और खाने की खोज में आकर वहीं बस जाते हैं और वहां से उनका जाने का मन नहीं करता।
जब सुबह होती है तो सूर्य के प्रकाश से संपूर्ण पृथ्वी को उज्ज्वलित करता है, अपना प्रकाश बिखेरता है। इस दृश्य का भी वर्णन बड़ी सुंदरता से किया है। दूसरी ओर कवि ने चकवा चकवा और चकोर पक्षी का वर्णन किया है, जो अपने अभिशाप के कारण रात में एक दूसरे में साथ नहीं रहते और रात खत्म होने के बाद सुबह मिलते हैं। वे दोनों इस तरीके से प्रेमालाप करते हैं मानो एक रात नहीं बल्कि कई वर्षों बाद मिल रहे हों। प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन करने के साथ साथ वे हिमालय पर्वत में रहने वाले किन्नरों का भी वर्णन करते हैं कि वे किस तरीके से अपने जीवन मस्त रहते हैं एवं खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत करते हैं। कवि ने कविता में युवा मृग का भी वर्णन किया है जो बहुत ही सुगंधित है। अपनी सुगंध से अनजान होने के कारण वह संपूर्ण हिमालय पर इधर उधर भटकता है। जब उसे वह सुगंध नहीं मिलती तो वह चिढ़ जाता है। मतलब क्या है, वो बहुत ढूंढ रहा है मगर उसे वो सब चीजें कहीं नहीं मिली तो उससे वो चिढ़ जाता। तो जितनी चीजों का वर्णन उन्होंने इस पूरी कविता में किया था, बादलों के घिरने के अलावा सभी का वर्णन यहाँ पर पूरे विस्तृत रूप में किया गया है। नेक्स्ट है प्रलय कलह से कवि का क्या तात्पर्य। प्रलय कलह तो दिया चकवा चकवी का प्रलय कलह, यानी कि मिलन के साथ ही वो थोड़ा सा जो लड़ाई झगड़ा होता है वो चीजें हैं। तो क्या दिया है, प्रलय कलह का अर्थ है दो प्रेमियों के मध्य प्यार वाली लड़ाई, यानी कि प्यार भी है और धीरे धीरे लड़ाई भी हो रही है। कवि ने हिमालय की चोटियों में चकवा एवं चकवी की जोड़ी को देखा था, जो एक अभिशाप के कारण रात भर साथ नहीं रह सकते थे एवं सुबह के वक्त ही एक दूसरे से मिल सकते थे, प्रेमालाप कर सकते थे। वे अपनी इस दूरी को बर्दाश्त नहीं कर पाते, इसलिए वह रात्रि के बाद जब भी सुबह मिलते हैं तो पहले लड़ाई करते हैं फिर प्रेमालाप करते हैं। तो पहले उनका थोड़ा सा झगड़ा होता है, फिर वो प्रेम करना शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कस्तूरी मृग ने अपने पर ही चढ़ने का क्या कारण है। अब कस्तूरी मृग क्या, उसकी खुद की नाभि में वो सुगंध है, जिस सुगंध के लिए वो पूरे हिमालय पे घूम रहा है, मगर उसे मिलता नहीं। जब मिलता नहीं तो वो चढ़ जाता है, क्योंकि ढूंढ वो इतना रहा है पर कहीं नहीं मिलता। उस सुगंध में वो इतना पागल है कि किसी तरह उसे मिल जाए, लेकिन वो मिलता ही नहीं है उसे। और जब नहीं मिल पाता तो वो उसको चिढ़ने वाली होती ना, हमको कुछ नहीं मिल पाता तो हम चिढ़ने लगते हैं, तो वही कंडीशन उसके साथ में भी होती है। कहा जाता है कस्तूरी मृग के शरीर में एक बहुत ही सुंदर खुशबू आती है, मगर यह मृग अपनी ही खुशबू से अनजान होता है और वह उस खुशबू को ढूंढने के लिए हिमालय में इधर उधर विचलित होता दिखता है। अंत में जब उस सुगंध की तलाश नहीं कर पाता तो उसे अपने आप पर गुस्सा आता है और वो चिढ़ जाता है कि वो इतना ढूंढ रहा मगर ये सुगंध उसको मिल नहीं पाई, तो वो, वो उसका गुस्सा जो है वो चिढ़ के रूप में बाहर आता है।
नेक्स्ट है, बादलों का वर्णन करते हुए कवि को कालिदास की याद क्यों आती है? कालिदास का महाकाव्य है मेघदूत, जिसमें बारिश का वर्णन पूरी उसमें वर्षा ऋतु का ही वर्णन है मेघदूतम में। तो इसीलिए वर्षा जैसे ही बादलों का ख्याल आता है तो सबसे पहले कालिदास की मेघदूत याद आती है। तो उन्होंने क्या किया था, बताया था कि हिमालय पर गंगा गंगा की, गंगा जल की नदी एक प्रवाहित होती है, तो उसी को ढूंढ रहे थे कवि, लेकिन वो कहीं मिली नहीं। तो क्या दिया है, मेघदूत कविता कालिदास की सबसे बड़ी कविता है। ये कविता संपूर्ण विश्व में बहुत ही ज्यादा प्रचलित है, इसलिए कवि जैसे बादलों का वर्णन करते हैं तो उनको कालिदास की याद आती है कि कालिदास ने अपनी कविता में आकाश गंगा का वर्णन किया था। कवि हिमालय पर्वत पे के उस कोने पर आकाश गंगा नदी को ढूंढने का प्रयास भी करते हैं। उन्होंने बोला था कि वहां पर आकाश गंगा नदी है हिमालय पे, तो वो ढूंढने का प्रयास करते हैं कि भाई कहां पर है, लेकिन उन्हें वो आकाश गंगा नदी नहीं मिलती। मगर उनको आकाश गंगा नदी के बारे में कुछ पता नहीं चलता और वह उस तलाश में असफल हो जाते हैं। तो उस नदी को नहीं मिलते, तो वो सीधे वो समझ लेते हैं कि ये कालिदास की कल्पना है मात्र ही, कवि की कल्पना मात्र ही।
तो क्या है, baadal ko ghirte dekha hai. अमल धवल गिरी के शिखरों पर बादल को घिरते देखा है, छोटे छोटे मोती जैसे उसके शीतल तुहिन करणों को मान सरोवर के उर स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है। बादल को घिरते देखा है। तो किस तरीके से पहाड़ों पर बादल छाए और धीरे-धीरे वो मोती जैसे पानी जो है उन्हें तालाबों पर गिरते हुए देखा है। तुंग हिमालय के कंधों पर छोटी बड़ी कई झीलें हैं, उनके श्यामल नील सलिल में समतल देशों में आ आकर पावस की उमस से आकुल रिक्त मधुर विष तंतु खोजते हंसों को तिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है। तो क्या हिमालय की जो, जो घाटियां होती हैं वहां बहुत सारी जो है क्या है झीलें बन जाती हैं, पानी एरिया में बहुत सारी झीलें बनती हैं और उन्हीं झीलों पर उमस से, गर्मी से तृप्त जो बहुत ज़्यादा जो उमस पड़ती है, वर्षा ऋतु से पहले गर्मी पड़ती है ना, तो उससे जो है ना बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं जो हंस, वो वहाँ पर आकर रहते हैं, उनको मैंने वहाँ पर विचरण करते देखा है। ऋतु वसंत का सुप्रभात था, मंद मंद था अनिल बह रहा, वालारुण की मृदु किरणें थीं, अगल बगल स्वर्णिम शिखर थे। एक दूसरे से विहरित हो अलग अलग रहकर ही जिनको सारी रात बितानी होती, निशा काल से चिर अभिशापित बेबस उस चकवा चकवी को बंद हुआ क्रंदन फिर उनमें उस महान सरवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा।
बादल को घिरते देखा। तो अब क्या हो जाएगा, ऋतु वसंत में वहां पर क्या हुआ, किस तरीके से ठंडी ठंडी हवा बह रही थी, बादल छा रहे थे और सारी रात बिछड़ के चकवा चकवी, चकवा चकवी को है ना कि वो रात एक साथ नहीं बिता सकते, तो सारी रात विरहा अग्नि में एक दूसरे से तड़पते देखा और फिर सुबह होते ही वहां के हरे मैदानों में उन्हें प्रेलाम जो है प्रेम करते हुए मैंने देखा है। दुर्गम बर्फानी घाटी में शस्त्र सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अखल नाभि से उठने वाले निज निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग का बादल को घिरते देखा है। फिर उसके बाद क्या बताया, जो दुर्गम बर्फबारी पहाड़ों पर है ना, बहुत ज्यादा भयंकर बर्फबारी होती है, तो उन्हीं बर्फबारी में अपने ही नाभि में जो कस्तूरी व्याप्त रहती है उससे विचलित होकर मृग को इधर उधर तड़प कर भागते हुए देखा है। क्यों? क्योंकि उस कस्तूरी की महक से वो हिरन उसको पाने की कोशिश करने में व्यस्त रहता है, वो इधर से उधर भागता रहता है, जबकि वो महक खुद उसकी नाभि में ही होती है। कहाँ गया धनपति कुबेर, वह कहाँ गई उसकी वह अलका, नहीं ठिकाना कालिदास के वोम प्रवाही गंगा जल का। ढूंढा बहुत परंतु लगा क्या मेघदूत का पता कहीं पर, कौन बताए वह छाया में बरस पड़ा होगा ना यहीं पर। जाने दो वह कवि कल्पित था, मैंने तो भीषण जाड़ों में नभ चुंबी कैलाश शीश पर महादेव की इन झानियों से गरज गरज पड़ते देखा, बादल को घिरते देखा। अब क्या बोल रहे हैं, कहते हैं कि धनपति कुबेर का खजाना जो है उन्हीं पर्वतों पे है, वो कहाँ है मुझे नहीं पता, मैंने नहीं देखा। और मैंने साथ ही कालिदास की, कालिदास की जो महाकाव्य था मेघदूत, मेघदूत में जिस चीज का वर्णन वर्णन किया गया है, मैंने उसको भी वहां बहुत खोजने की कोशिश करी, उन जगहों को मैंने यहाँ खोजने की कोशिश करी, पर वो मुझे नहीं मिले। शायद वो कवि कल्पित थे, यानी कि वो कवि की कल्पनाओं का ही सिर्फ खेल था। शत शत निर्झर झरणी कल मूर्खित देवदारु कानन में शोणित धवल भोजपत्रों से छाई हुई कुटी के भीतर रंग बिरंगे और सुगंधित फूलों से कुंतल को साजे, इंद्रनील की माला डाले शंख सरी के सुघड़ गलों में कानों में कुलवय लटकाए। तो यहाँ पर क्या बता रहे हैं, किस तरीके से जो है इन्होंने प्रकृति का वर्णन किया यहाँ पर, कि अभी तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर क्या क्या विचरण कर रहा था वो चीज, अब झरनों झरनों का, वहां के फूलों का, वहां उन्हीं से बनी हुई कुटियाओं का, सबका वर्णन कर रहे हैं यहाँ पर।
शतदल लाल कमल वेणी में रजत रंजित मणि खंचित कला कलामय, पान पात्र द्राष्टा सर्वपूरित रखे सामने अपने अपने। लोहित चंदन की त्रिपदी पर नरम निगाद बाल कस्तूरी, मृग छालों पर पतली मारे मदिरारुण आंखों वाले उन उन्नत किन्नर किन्नरियों की, मदिरारुण आंखों वाले उन उन्मद किन्नर किन्नरियों की मृदुल मनोरम उंगलियों को वंशी पर फिरते देखा, बादल को घिरते देखा। तो किस तरीके से किन्नर किन्नरियों को जो है ईश्वर के प्रताप से वहां पर वो सभी सुसज्जित होकर जो है नाच गायन करते हैं, बांसुरी बजाते हैं, मैंने वहां पर उन सभी को ऐसा करते देखा। तो नागार्जुन जी ने यहाँ पर इस कविता के माध्यम से हिमालय पर्वत पर छाने वाले वर्षा ऋतु के बादल में जो जो चीजें आपको दिखाई देती हैं उन सभी को यहाँ पर समझाने की कोशिश करी है, चाहे वो कल्पना वाली हो, चाहे पौराणिक हो, ऐतिहासिक हो, सभी तरह की चीजों को यहाँ उन्होंने इस कविता के माध्यम से हमें समझाया है। अब इस कविता के सार को समझते हैं। क्या दिया है? बादल को घिरते देखा कविता नागार्जुन की कविता संग्रह युगधारा से लिया गया है। तो देखिए किस कवि ने लिखा है, किस संग्रह से प्रस्तुत है, ये जरूर आपको जानना होता है, क्योंकि क्या होता है बहुत सारे एमसीक्यूज भी आते हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आते हैं, तो ऑब्जेक्टिव भी आते हैं, तो ऑब्जेक्टिव में इस तरीके के क्वेश्चन आपसे बहुत पूछे जा सकते हैं। तो ये सब चीजें हम आपको हर जगह बताते हुए चलते हैं, कौन कौन कवि है, कौन सी विधा में लिखा गया है, या ये कौन से संग्रह से, भाई कवि तो बहुत बड़े बड़े संग्रह लिखते हैं, तो उन कौन सी कविता संग्रह से या कहानी संग्रह से क्या चीज ली गई है सब बताते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर कवि है नागार्जुन और उनके कविता संग्रह युगधारा से ये कविता ली गई है। कविता में प्रकृति चित्रण का सुंदर उदाहरण है। वर्षा ऋतु आने पर सारी प्रकृति जैसे अपनी विरह अग्नि शांत करती नजर आती है, उसी भाव को कवि ने बिंबों से व्यक्त किया है। कविता में हिमालय की पहाड़ियां, दुर्गम बर्फीली घाटियों, झीलों, झरनों तथा देवदारू के जंगलों के बीच दुर्लभ वनस्पतियों, जीव जंतु, गगनचुंबी, कैलाश पर्वत पर मेघा किन्नर किन्नरियों के विला, विलासपूर्ण में जीवन का अत्यंत आकर्षण वर्णन किया है। तो देखिए उन्होंने पर्वत पर होने वाली हर एक चीज, जो चीज भी होता है, सभी का बहुत ही खूबसूरत तरीके से चित्रण कर दिया। उन्होंने प्राकृतिक चित्रण किया, उन्होंने पौराणिक चित्रण किया, उन्होंने ऐतिहासिक चित्रण किया, उन्होंने कल, कल्पना रहित जो चीजें बताई गई हैं उनका भी चित्रण किया। तो हर एक चीज हमें बताई और यहाँ पर कई तरीके के बिंबों का दिया, जैसे कस्तूरी की सुगंध, वो श्रव्य माध्यम सॉरी नासिका माध्यम से बिंब होता है, मतलब हम सूंघ रहे हैं उसी तरीके से। दृश्य बिंब है, श्रव्य बिंब है, तो कई तरीके के बिंबों का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना, बिंब मतलब हम के अपनी कौन सी ज्ञानेंद्रियों का इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं के माध्यम से हमारे बिंब चलते हैं।
अब इसमें सार में क्या है, कवि बताता है कि जब स्वच्छ और धवल चोटियों पर वर्षाकालीन बादल छा जाते हैं तो संपूर्ण प्रकृति उल्लास से भर जाती है। सिर्फ पर्वतों पे ही नहीं, आप कहीं पर भी देखिए, वर्षा ऋतु के बादल आते ही सभी जगह, चाहे प्रकृति हो, जानवर हो, मनुष्य हो, कुछ भी कोई भी हो, सब बहुत ही उल्लास से भरते हैं, क्योंकि उससे पहले का जो मौसम होता है उसमें हम बहुत ज़्यादा विचलित हो चुके होते हैं, बहुत गर्मी पड़ती है, हम परेशान हो चुके होते हैं, और जब वर्षाकालीन बादल आते हैं तो वो हमारे अंदर खुशी का संचार करते हैं। धवल चोटी पर वर्षाकालीन बादल छा जाते हैं तो संपूर्ण प्रकृति उल्लास से भर जाती है। मानसरोवर के सुनहरे कमलों पर ओस की मोतियों के समान झलकते हैं। तो मानसरोवर यानी मानसरोवर क्या है, आपका एक तालाब का नाम है जो ऊपर हिमालय पर्वत पर है। उन मानसरोवर पर जो कमल के पत्ते गिरे हुए हैं उन पर जो ओस की बूंदें पड़ती हैं वो किसके समान लगने लगती हैं, मोती के समान। आप कमल पे देखिए, कभी भी पानी जो है ना पड़ा होगा तो हमेशा मोती के समान लगता है। तो वहां पर क्या है, वर्षाकालीन बादल आए, उनकी बूंदें, चाहे वो मोती जैसी बूंदें मानसरोवर में पड़े या कमल के पत्तों पर रहें, सभी वो कैसे लगती हैं, मोती के समान रखती हैं। पावस की उमस से व्याकुल समतल प्रदेशों से आकर हंस झीलों में तैरते हुए कमल डंडियों को खोजते हैं। अब पावस ऋतु में उमस यानी कि बहुत ज्यादा उमस हो जाती है और उमस में वो कहाँ आ जाते हैं, बहुत परव्याकुल होकर यहाँ पर आते हैं और यहाँ की ठंडक में जो है यहाँ के तालाबों में तैरते हैं और कमल की जो डंडियां होती हैं उनको खोजने का प्रयास करते हैं। रात की विरहा पीड़ा से व्याकुल चकवा चकवी सवेरे होते ही अपनी प्रणय कीला में मग्न हो जाते हैं। तो चकवा चकवी को ये अभिशाप मिला है कि वो रात में कभी भी साथ नहीं रह सकते, तो रात में वो हमेशा दूर रहते हैं और रात उनके लिए एकदम पूरी तरह से विरहा से तड़पने की होती है। तो सुबह होते ही वो दोनों ही किसमें, प्रेम में मग्न हो जाते हैं, प्रणय संबंध में मग्न हो जाते हैं। तो सारी रात उनकी तड़पन होती है और सुबह वहीं पर वो अपना प्रेमालाप करते हैं। सैकड़ों हजारों फुट दुर्गम बर्फीली घाटी में अपनी ही नाभि से उठने वाली मादक सुगंध को ना पाने पर युवा हिरण को खींचते हुए देखा है और साथ ही अपनी ही नाभि में कस्तूरी की सुगंध से विचलित हो जाने वाला जो हिरण होता है वो उसको उस सुगंध के पीछे इधर उधर भागते देखा और जब उसे नहीं मिलता तो वो किस तरीके से खींचता है ये भी हमने वहां पर देखा है। पर्वतों पर छाई घटा कालिदास की रचना मेघदूत की याद दिलाती है। कवि ने भीषण जाड़ों में मेघों के झंझावत तेज हवा को आपस में भिड़ते देखा। तो पर्वतों में जब काली घटा छा जाती है तो कालिदास कवि की जो है मेघदूत हमें याद आती है और मेघदूत में जिन भी दृश्यों का वर्णन किया गया है उनको मैं खोजने का प्रयत्न वहां करता हूं, पर वो मुझे वहां कहीं नहीं मिलते।
साथ ही इतनी ठंडे में, वर्षा ऋतु में वहां पर मैंने तेज हवाओं को चलते देखा। तो अब पहाड़ों पर जब तेज हवाएं चलती है ना तो साए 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 करके आवाज आती है, तो उसको क्या बोलते हैं, झंझावत बोलते हैं। तो उस आवाज को भी मैंने वहां पर सुना है। पर्वतीय शोभा पर मुग्ध हो मुग्ध कवि को किन्नर किन्नरियों का विलासपूर्ण जीवन भी याद आता है। तो क्या हुआ, यहाँ का जो जीवन है बहुत ही खुशमय लगता है, बहुत ही ठंडा है, सब कुछ है। यहाँ के जीवन को देखकर किन्नर किन्नरी किस तरीके से अपना विलासपूर्ण जीवन जीते हैं, उनको भी मैंने कभी-कभी यहाँ पर कल्पना रहित देख, कल्पना के साथ देखा है कि वो भी यहाँ आकर किस तरीके से अपना जीवन व्यतीत करेंगे। वह मस्ती के वातावरण में द्राक्षा सब मदिरा तथा संगीत का आनंद उठाते दिखाई देते हैं। तो इसमें भी क्या है, वो जो है मदिरा का और विलासपूर्ण जीवन जो जीते हैं हमें उनकी याद दिलाता है। तो इस पूरी कविता में उन्होंने तरह तरह के से प्रकृति का वर्णन किया है और हर तरीके से चीजों को हमें समझाने का प्रयास किया। तो ये हमने कविता देखी, कविता को थोड़ा जल्दी से समझा, फिर हमने सार को समझा। अब हमारे पास क्या है, इसी पाठ के प्रश्न उत्तर है। तो चलिए उनको प्रश्न उत्तरों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, प्रणय कलह से कवि का क्या तात्पर्य है? प्रणय कलह, प्रणय का मतलब होता है प्रेम संबंध, कलह का मतलब होता है लड़ाई झगड़ा। अब इसका क्या तात्पर्य होता है, क्या मतलब हुआ भाई, प्रेम भी है, लड़ाई झगड़ा भी है। तो क्या दिया है, प्रणय का संबंध प्रेम से है। कविता में प्रणय कलह से कवि का आश्रय है कि प्रेम के मद में खो जाना तथा अपने प्रेमी के साथ प्रेम भरी शरारत और मस्ती करना, अपने प्रेमी संग समय को व्यतीत करना। तो कहने का तात्पर्य क्या है, यहां पर जब सारी रात विरहाग्नि में चकवा चकवी जो है वो व्यतीत कर चुके हैं, अब क्या है, सुबह के समय वो बहुत विचलित हो रहे हैं। <coughs> सॉरी, अब विचलित हो रहे हैं, वो मिलना चाहते हैं लेकिन मिल नहीं पा रहे, और सुबह जब मिलते हैं तो बहुत ही ज्यादा जो है उनके अंदर प्रेम भरा होता है और तभी लड़ाई झगड़ा भी थोड़ा बहुत हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन हमारे पास में क्या है, कस्तूरी मृग के अपने ऊपर ही चिढ़ने का क्या कारण है? यानी कि वो अपने ऊपर ही क्यों चिढ़ रहा, क्या कारण है? इसका सबसे बड़ा कारण क्या है कि उसको जो है, जो सुगंध है वो उसे पानी है। अब वो सुगंध उसकी नाभि में है वो ये नहीं जानता और उसको जगह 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 घूमते ढूंढते हुए घूमता है, और जब उसे नहीं मिलती वो चीज तो वो क्या करता है, अपने आप पर ही चढ़ने लगता है। क्या की दिया है, कस्तूरी के नाभि से एक सुगंध निकलती है जो बड़ी बड़ी ही मनमोहक होती है। इस सुगंध की दिव्य अनुभूति मृग को खोजने पर विवश कर देती है।
इस सुगंध की खोज में मृग इधर उधर दौड़ता रहता है, किंतु इस सुगंध का स्रोत वह कभी नहीं ढूंढ पाता। पूरा जीवन सुगंध के स्रोत को ढूंढने में निकल जाता है, जिसके कारण मृग स्वयं पर चढ़ने लगता है। इस खोज के पीछे उसका जीवन भर का संघर्ष तथा थकान और पानी की प्रबल इच्छा निहित होती है। तो यानी कि वो उस चीज को पाना चाहता है मगर पा नहीं पा रहा है, बहुत कोशिश कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है, तो आखिर में आकर वो क्या होता है, चिढ़ जाता है। तीसरा प्रश्न है हमारे पास में, बादलों का वर्णन करते हुए कवि को कालिदास की याद क्यों आ जाती है? कालिदास ने महाकाव्य लिखा था मेघदूत। मेघदूत जैसे आप नाम ही जान से पता चल रहा है कि यहाँ पर बादलों से तात्पर्य हो रहा है, और कवि ने यहाँ पर क्या किया है, नागार्जुन कवि ने जो है वहां यहाँ पर भी बादलों का ही वर्णन किया है, बादल को घिरते देखा, बादलों के बारे में है, और कालिदास का भी मेघदूत बादलों के बारे में है, इसलिए जब वो बादलों को देखते हैं तो उन्हें कालिदास के मेघदूत क्या याद आ जाती है। तो क्या दिया है, बादलों का वर्णन करते हुए कालिदास की याद कवि को इसलिए आती है कि कालिदास द्वारा रचित मेघदूत में धन कुबेर ने यक्ष को एक वर्ष का जो निर्वासित दंड दिया था, उस अवधि में यक्ष ने मेघ को दूत बनाकर अपनी प्रिया के पास संदेश भेजा था। तो अब ये देखिए क्या हुआ है, धन का, कुबेर का जो धन था अर्थात उसकी प्रिया जो थी, वो उसको पाने के लिए जो है मेघदूत को जो है उन्होंने संदेशवाहक बनाया था कालिदास ने। तो यहाँ पर क्या है, कवि ने उन स्थानों को खोजने का प्रयास किया जिनका उल्लेख मेघदूत में है, पर वे न मिले, ना आकाश गंगा मिली और ना मेघ मिला, इसी कारण कवि को उनकी याद आती है। तो मेघदूत में का महाकाव्य मेघदूत में जितने इन स्थानों का वर्णन है जहां पर जो है कुबेर हैं और क्या कहते हैं वो अपनी प्रिया को जो है संदेश भेज रहे हैं बादलों के माध्यम से, वो सभी कुछ देखा, आकाश गंगा को देखने की कोशिश करी, मगर ये सब वहां कहीं नहीं मिला। तो आखिर में कवि क्या समझ जाते हैं कि ये कवि की कल्पित रचना है, यानी कि कल्पना पर आधारित रचना है, क्योंकि एक्चुअल में ऐसा वहां पर कुछ भी नहीं है। तो इस तरीके से हमने ये पार्ट अपना खत्म किया। हमने फटाफट इसका रिवीजन कर लिया, क्योंकि रिवीजन जितनी जल्दी हो जाए उतना अच्छा होता है, इसीलिए हमने जल्दी जल्दी आपको सब मेन पॉइंट्स को यहाँ पर समझाने का प्रयास किया। तो ये यहाँ पर खत्म हुआ। लेकिन इस चैप्टर के डिटेल एक्सप्लेनेशन और NCERT Solutions पहले आपके लिए अवेलेबल है, तो उन्हें आप जरूर पढ़ लीजिएगा। अब ये जो वन शॉट रिवीजन है ये सिर्फ आपको जो है हिंदी में नहीं मिल रहा है, आपके सभी सब्जेक्ट्स में अवेलेबल है आपके लिए। तो ये आपको मिलेंगे कैसे, इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर वन शॉट रिवीजन दिया हुआ है, आपको इसे क्लिक करना है। इसे क्लिक करते ही आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगी जिनमें वन शॉट रिवीजन अवेलेबल है। तो आप ही क्लास 11th में आप यहाँ पर 11th के नीचे वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको पूरी 11th की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, सारे सब्जेक्ट्स आप देखेंगे, सभी सब्जेक्ट्स हैं।
अब मान लीजिए हिंदी में ही आपको रिवीजन करना है तो आप यहाँ पर हिंदी का ये देखिए full chapter one shot revision, आप इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने सभी चैप्टर्स आ जाएंगे, बुक्स भी आ जाएंगी, चैप्टर्स भी आ जाएंगे। तो जो भी आपको बुक पढ़नी है, जो भी चैप्टर पढ़ने हैं, आपको क्लिक करना है, आपका वीडियो स्टार्ट होगा, वीडियो देखिए और फटाफट रिवीजन करिए, क्योंकि भाई एक साथ कई सारे चैप्टर आते हैं एग्जाम या टेस्ट में, तो आप सभी वीडियोस को एक एक करके देख सकते हैं और अपने चैप्टर्स, अपने एग्जाम्स, अपने रिवीजन सभी की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। हमें इसी से पता चलता है कि आप सब हमें कितना चाहते हैं, क्या चीज़ आप देखना चाहते हैं, तो प्लीज़ ये करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.